नमस्कार, मैं Shubh karan, सहायक आचार्य EAFM. आज हम B.Com Part-1 प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों के लिए Indian banking and financial system EAFM paper second में यूनिट संख्या सेकंड के अंतर्गत, जो कि इस यूनिट का लास्ट चैप्टर है, Banker और ग्राहक के मध्य संबंध, relationship between banker and customer. सर्वप्रथम हम चर्चा करें, पिछले वीडियो में हमने अध्ययन किया था कि बैंकिंग क्षेत्र में कौन-कौन से ऐसे नवाचार हैं, उनके बारे में बताइए। आज हम अध्ययन करेंगे Banker और ग्राहक के मध्य क्या संबंध है, जो कि आपके एग्जाम में यूनिट संख्या सेकंड में 20 नंबर का क्वेश्चन आपके एग्जाम में 100% ये आता है, जो कि आपके एग्जाम में पूछते हैं कि Banker और ग्राहक से क्या अभिप्राय है और Banker और ग्राहक के सामान्य और विशेष संबंधों का आप अध्ययन कीजिए। इनके बारे में हम आज चर्चा करेंगे, जो कि आपके एग्जाम में बहुत ही उपयोगी है। सामान्य संबंध और विशेष संबंध। सामान्य संबंध में हम चर्चा करेंगे कि Banker ग्राहक, पहले शब्द आता है यहाँ पर Banker। Banker क्या होता है? जिसका बैंक में खाता होता है और वो Customer बन जाता है, क्योंकि रिलेशनशिप तभी क्रिएट होती है जब किसी ग्राहक का बैंक में खाता होगा। तो वो Banker क्या होता है, अपनी ग्राहक से अपनी ग्राहक अपनी पूंजी जमा करवा सकते हैं बैंक के माध्यम से, तो वो बैंक कहलाएगा, जो कि अपने जमा ग्राहकों से जमा स्वीकार करता है और आवश्यकता पड़ने पर ऋण एवं लोन उपलब्ध करवाता है। तो ये हो गया अपना Banker। दूसरा हम बात करें ग्राहक की। ग्राहक क्या है? ग्राहक वह है जो बैंक से सामान्य लेन देन करे, वो ग्राहक कहलाता है। जैसे बैंक में लेन देन करे, बैंक में पैसे जमा कराए, बैंक से निकाले, कोई भी व्यवहार करे चेक के माध्यम से, ऑनलाइन माध्यम से, तो वो ग्राहक कहलाता है। तो इसके मध्य हम सामान्य संबंध पढ़ेंगे, जो कि आपके एग्जाम में हर बार, प्रत्येक वर्ष हर बार आपके एग्जाम में प्रश्न अधिकतर ये पूछते हैं, relationship between banker and customer. सामान्य संबंध, जनरल संबंध, जनरल रिलेशनशिप और दूसरा है विशेष संबंध, स्पेशल रिलेशनशिप। जनरल सामान्य संबंध में हम बात चर्चा करेंगे ऋणदाता व ऋणी के रूप में Banker, प्रन्यासी के रूप में अभिकर्ता, परामर्शदाता। ऋणदाता और ऋणी, ऋणदाता और ऋणी के बीच में भी एक संबंध होता है, क्योंकि जब बैंक में पैसा Customer जमा कराता है तो ऋणदाता Customer, ऋणी बैंक कहलाता है। तो डेटर और क्रेडिटर, लेनदार और देनदार की स्थिति भी इसमें पैदा होती है, क्योंकि ऋणदाता और ऋणी के रूप में बैंक के सामान्य संबंध पाए जाते हैं। प्रन्यासी को बोलते हैं यहाँ पर ट्रस्टी के रूप में, एज ए ट्रस्टी, क्योंकि बैंक एज ए ट्रस्टी के रूप में भी भूमिका का निर्वहन करता है, क्योंकि प्रन्यासी के रूप में कार्य करता है तो एक प्रन्यासी और एक ट्रस्टी के रूप में भी एक सहायक भूमिका का निर्वहन होता है। तो एक प्रन्यासी के रूप में ही बैंक करता है, क्योंकि एक बड़ा क्षेत्र है, बड़ा है, तो एक ये ट्रस्टी के रूप में भी सहायक भूमिका का निर्वहन करता है। दूसरा है अभिकर्ता के रूप में। अभिकर्ता को यहाँ पर हम एजेंट भी कहते हैं। बैंक एज ए एजेंट के रूप में कार्य करता है कि लोन से संबंधित कार्य, फाइल से संबंधित कार्य, वो सामान्य संबंध के अंतर्गत आते हैं कि Customer एक एजेंट के रूप में उनको एक दिशा निर्देश या उचित गाइडलाइंस उनको दें, जिसकी वजह से आप आसानी से Customer कार्य कर सके। एक परामर्शदाता एडवाइज़र भी है बैंक। बैंक अनेक स्कीम्स के बारे में बताता है कि हमारे पास ये है फैसिलिटीज़ हैं, ये लोन प्रोवाइड हैं इतनी रेट्स पे, तो एक परामर्श भी देता है कि कहाँ पर आपको इन्वेस्टमेंट करना है। तो ये बैंक के सामान्य संबंध में आते हैं, जो कि हमने पढ़े। सामान्य संबंध भी आपके एग्जाम में कई बार पूछ लेता है कि Banker ग्राहक के सामान्य संबंध बताए, तो मुख्यतः इसके चार संबंध हैं, जो कि ऋणदाता और ऋणी के रूप में Banker, परिन्यासी के रूप में, अभिकर्ता के रूप में और परामर्शदाता के रूप में Banker. तो ये चार सामान्य संबंध आते हैं। दूसरी हम चर्चा करें बैंक के विशेष संबंध, ये भी इम्पोर्टेंट है, जो कि विशेष संबंध में स्पेशल रिलेशनशिप में दो प्रकार भागों में बांटा गया इसको, Banker के अधिकार और Banker के दायित्व, राइट्स ऑफ बैंक और लायबिलिटीज ऑफ Banker. Banker के अधिकार है, प्रथम है ग्रहणाधिकार। अधिकार का मतलब बैंक के पास कौन-कौन से राइट ऐसे हैं जो कि नियमानुसार वह कार्रवाई कर सकता है, तो वो अधिकार की श्रेणी में आते हैं। तो बैंक के अधिकारों की हम चर्चा करें तो अधिकार बहुत हैं। पहला ग्रहणाधिकार। ग्रहणाधिकार लियोन, ग्रहणाधिकार क्या होता है? जैसा कि माना कि ये संपत्ति, ये Customer है ए, बी बैंक है, Customer एक्स बी से लोन ले लेता है, तो गिरवी मॉर्गेज लोन जब लेगा तो कोई सिक्योरिटी के रूप में वो बैंक के पास जमा करवाता है। तो जब सिक्योरिटी बैंक के पास जमा होगी तो ए इसका क्या होगा, ग्रहणाधिकार कहलाएगा। बैंक उसकी प्रॉपर्टी को क्या कर देगा, लियोन उसको ग्रहणाधिकार अपने अधिकार क्षेत्र में ले लेगा, तो ये ग्रहणाधिकार कहलाता है। अगली हम चर्चा करें दूसरे Banker के अधिकार में भुगतानों के नियोजन का अधिकार। बैंक, बैंक को ये भी एक अधिकार है, बैंक को ये भी एक उसका ड्यूटी है कि जो भी उसके भुगतान होंगे उनको किस प्रकार प्लानिंग करके उनका भुगतान कर, करता है या उनका भुगतान किस प्रकार करता है, ये भी उसको राइट्स हैं। भुगतान से संबंधित विभिन्न प्रकार के रूल्स रेगुलेशन हैं, जैसे चेक का भुगतान है, नकद में भुगतान है, तो ये भुगतानों का नियोजन का अधिकार भी बैंक के पास एक राइट्स के रूप में माना जाता है। अगला है प्रतिसाद। प्रतिसाद का भी एक है सेटअप, किस प्रकार से समायोजित करना है, तो प्रतिसाद का भी एक अधिकार बैंक के पास है कि कौन सी राशि, कौन सी मद या किस प्रकार से उसको समायोजित करना है, तो प्रतिसाद के श्रेणी में आता है। चौथा है ब्याज, कमीशन, प्रभार आदि वसूलने का अधिकार। इंटरेस्ट, कमीशन जो भी है, ब्याज है, कमीशन है, चार्ज है आदि को किस प्रकार से चार्ज करता है, किस प्रकार से उनको वसूलता है, तो उनसे संबंधी भी अधिकार मुख्यतया महत्वपूर्ण है, जो कि ब्याज, कमीशन। ब्याज अपनी जमाओं पर Customer बैंक में पैसा जमा कराता है, जब बैंक में पैसा जमा कर जमा कराता है उनकी जमा पूंजी पर उसको क्या मिलता है, ब्याज मिलता है। तो ब्याज का अधिकार भी एक बैंक को देना होता है, ब्याज देना होता है। कमीशन, बैंक को निर्धारित प्रतिफल में कमीशन भी है, उनका भी एक अधिकार है, चार्ज है, शुल्क है। जैसा कि प्रभार चार्ज किस प्रकार से एक स्थान से दूसरे स्थान से दूसरी ब्रांच में जाके आप किसी व्यक्ति विशेष के खाते में जब पैसा जमा करवाते हैं तो बैंक एक अतिरिक्त चार्ज भी लेता है। एक निर्धारित मापदंडों के अनुसार, जैसा कि एटीएम के माध्यम से आप पैसा जब निकालते हैं, विड्रॉ जब करते हैं, तो एक निश्चित ट्रांजैक्शन के बाद में बैंक अपने पास से चार्ज लेता है, तो वो प्रभार कहलाता है। उनको वसूलने का अधिकार भी बैंक को है। तो ये चार राइट्स के अंदर आते हैं कि Banker के कौन-कौन से राइट्स हैं, राइट्स ऑफ Banker. तो इस प्रकार Banker के अधिकार मुख्यतया चार भागों में इनको बांटते हैं, जिसमें ग्रहणाधिकार, भुगतानों के नियोजन का अधिकार, प्रतिसाद और ब्याज, कमीशन, प्रभार आदि वसूलने का अधिकार सम्मिलित है। अगली हम बात करें अंतिम, Banker के लायबिलिटीज़ कौन-कौन से हैं, Banker के दायित्व कौन-कौन से हैं। तो Banker के दायित्व की हम बात करें तो चेक के भुगतान का एक वैधानिक दायित्व, कि चेक को किस प्रकार से भुगतान करने का एक वैधानिक दायित्व प्राप्त होता है।
चेक के भुगतान का वैधानिक दायित्व एक बैंकर्स को प्राप्त है, जो कि एक महत्वपूर्ण है। ये खातों की गोपनीयता बनाए रखने का अधिकार, खातों को किस प्रकार से गोपनीय रखते हैं या किस प्रकार से उसको गोपनीय बनाया जाता है, उनसे संबंधी अधिकार भी इसमें शामिल हैं या उनसे संबंधी दायित्व भी हैं। क्योंकि चेक जब हम Customer बैंक के पास जमा करवा देता है तो Banker का ये भी एक लाइबिलिटीज़ होती है कि उनका भुगतान टाइम पे करवाएं और खातों की गोपनीयता भी रखने का अधिकार उनको प्राप्त होते हैं। तो ये बैंकों में एक मुख्यतया पाई जाती है, जो कि खातों की गोपनीयता बनाए रखने के अधिकारों को मुख्यतया सम्मिलित किया गया है। तो इस चैप्टर में मुख्यतया दो चीज़ें हैं जो कि आपके एग्ज़ाम में अधिकतर यही पूछते हैं कि Banker और ग्राहक के मध्य क्या संबंध है, सामान्य और विशेष संबंधों की या सामान्य विशेष संबंध के बारे में आप बताइए कि इसके सामान्य संबंध कौन-कौन से हैं और विशेष संबंध कौन-कौन से हैं। तो मैंने जैसा आपको बताया, इसकी पुनः हम रिवीजन के रूप में देखें तो सामान्य संबंध में जनरल रिलेशनशिप में ऋणदाता व ऋणी के रूप में Banker कार्य करता है, परिणासी के रूप में, ट्रस्टी के रूप में, एजेंट के रूप में और परामर्शदाता एडवाइजरी एडवाइज़र के रूप में भी ये कार्य करता है। तो जो कि एक महत्वपूर्ण शैली के रूप में सहायक है, जो कि सामान्य संबंधों में चार संबंध महत्वपूर्ण है, ऋणदाता व ऋणी के रूप में, परिणासी के रूप में, अभिकर्ता के रूप में और परामर्शदाता के रूप में Banker के चार सामान्य अधिकार हैं या चार सामान्य संबंध हैं। विशेष संबंध में स्पेशल रिलेशनशिप के अंतर्गत Banker के राइट्स, राइट्स ऑफ Banker में Banker के अधिकार में प्रथम है गणना अधिकार का, भुगतानों के नियोजन का अधिकार का, प्रतिसाद का और ब्याज कमीशन प्रभार आदि वसूलने का अधिकार इनमें सम्मिलित है। तो चार प्रकार के अधिकार हैं, दो इसके दायित्व हैं, चेकों के भुगतान का वैधानिक दायित्व है और खातों में गोपनीयता बनाने का दायित्व है। जैसा कि आप इस वीडियो लेक्चर में हमने आज हमने अध्ययन किया कि Banker और ग्राहक के मध्य ये संबंध है। ये चीज़ें व्यवहारिक जीवन में भी हमें काम में आने वाली हैं, जो कि हम सामान्यतया बैंक के माध्यम से जब लेन देन जब करते हैं तो इन दोनों संबंध हमारे सामने उत्पन्न भी होते हैं। तो इस प्रकार Banker ग्राहक के रूप में समझें, क्योंकि बैंक ग्राहक दोनों ही एक महत्वपूर्ण चेन के रूप में है, क्योंकि बैंक ग्राहक होंगे तभी बैंक महत्वपूर्ण रूप से कार्य कर पाएंगे। बिना ग्राहक के बैंक भी कार्य नहीं कर पाते हैं, क्योंकि बैंक में जब Customer होंगे तभी ही बैंक सामान्यतया संचालित होते हैं, क्योंकि भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम या भारतीय regulation act, reserve bank regulation act के तहत बैंक कार्य करते हैं, जो कि आरबीआई उस पर नियमन नियंत्रण करते हैं। तो इस प्रकार Banker में Customer की महत्वपूर्ण भूमिका जब होती है तभी बैंक और ग्राहक के मध्य आसानी से संबंध बनाए जा सकते हैं। तो इस प्रकार बैंक और ग्राहक के मध्य दो मूलभूत रूप से संबंध हैं, जो कि मैंने आपको अभी बताया, सामान्य संबंध में और विशेष संबंध में। अगर ये दोनों संबंध बना के बैंक और ग्राहक मुख्यतया चलता है तो आसानी से एक महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन भी कर पाते हैं, जो कि Banker ग्राहक के संबंधों के बारे में सारगर्भित या मुख्यतया विशेष बातों को ध्यान में रखते हुए आपस में रिलेशनशिप बनाने में इनकी महत्वपूर्ण भूमिका भी होती है। तो इस प्रकार बैंक और ग्राहक एक सहायक तरीके से भूमिका का निर्वहन करते हैं, जो कि एक महत्वपूर्ण भी है। तो आज हमने सामान्य संबंध और विशेष संबंध के बारे में, दोनों के बारे में हमने पढ़ा कि बैंक और ग्राहक के मध्य कौन-कौन से जनरल और स्पेशल रिलेशन है, जो कि एक Customer और ग्राहक दोनों या Customer और Banker दोनों मिलके क्रिएट करते हैं। तो इस प्रकार आपके एग्ज़ाम में इससे संबंधित प्रश्न पूछते ही पूछते हैं, जो कि आपकी यूनिट संख्या सेकंड का बहुत ही उपयोगी टॉपिक है और आपके एग्ज़ाम में इनसे संबंधित प्रश्न अधिकतर पूछ ही लेते हैं कि सामान्य संबंध के बारे में बताएं या विशेष संबंध बताएं या बैंक ग्राहक की परिभाषा दीजिए, इसके सामान्य और विशेष संबंध कौन-कौन से हैं। तो इस प्रकार ये टॉपिक आपके एग्ज़ाम की दृष्टि से भी उपयोगी है। इनको आप जो कि नोट्स के रूप में आपको हम उपलब्ध करवाएंगे नोट्स, तो उनके माध्यम से आप इनकी गहनता से अध्ययन कीजिए, क्योंकि ये आपके यूनिट संख्या सेकंड का बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, जो कि आपके एग्ज़ाम में 100% अधिकतर ये प्रश्न पूछते ही हैं। तो हम इस वीडियो के माध्यम से जो कि इस यू वीडियो लेक्चर के माध्यम से आशा करूँगा कि आप इसको आप घर पे भी अच्छे से पढ़ें, जिससे आपके एग्ज़ाम में इनसे संबंधित अगर प्रश्न आए तो आप आसानी से कर सकते हैं। तो हम इसी क्रम में बैंक और ग्राहक के मध्य विशेष और सामान्य संबंधों के बारे में हमने गहनता से अध्ययन किया। अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे यूनिट संख्या third Indian banking financial system में चेक के बारे में, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट उसके बारे में पढ़ेंगे और कौन-कौन से हैं उनके चेक, चेक की परिभाषाएं, चेक की विशेषताएं कौन-कौन सी हैं और बैंकिंग जो रेगुलेशन उन्नीस सौ उनचास है उनकी क्या-क्या विशेषताएं हैं, उनके बारे में हम संक्षिप्त रूप से अध्ययन करेंगे। बहुत ही बहुत धन्यवाद। Thank you very much.